fracture के बाद पैर की मांसपेशियां कमज़ोर हो गई हैं, पैर पतला हो गया है, बहुत सूख गया है, तो उनको हरा भरा कैसे करेंगे, यानी कि पैर की मांसपेशियों को शेप में कैसे लाएंगे, कैसे स्ट्रेंथ करेंगे, कैसे उनकी रिकवरी करेंगे जिनसे हमारा पैर दूसरे पैर की तुलना में वापस आ सके। तो फ्रेंड्स, मैं बरेली से आपका Nayan Singh physiotherapist. ये वीडियो आपकी बहुत हेल्प करेगी। अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हो तो उम्मीद करता हूँ आपकी पैर की मसल्स वीकनेस से लेकर आपकी स्ट्रेंथ तक की जो सारी प्रॉब्लम और जो सॉल्यूशन हो जाएगा। तो आप चलने तक जो आपके चलने में भी काफ़ी सुधार आएगा, गेट ट्रेनिंग हो जाएगी उसी में, और आपके जो है स्ट्रेंथनिंग भी अच्छी खासी हो जाएगी। तो मैं आशा करता हूँ आप ये वीडियो लाजमी एंड तक देखेंगे और इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद आप प्लीज़ एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन ऑल पर प्रेस जरूर करना और आगे आने वाले फ्यूचर में जो वीडियो लेना चाहते हैं तो उसके लिए नोटिफिकेशन ऑल पर प्रेस रखना और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना उन दोस्तों के साथ में जिनको fracture से जुड़ी या पैर की मांसपेशी से जुड़ी कोई समस्या है। वैसे मेरी चैनल पूरी हेल्प आपकी करता है ऑर्थो न्यूरो स्पोर्ट्स इंजरी से जुड़ी। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कौन-कौन सी वो एक्सरसाइज हैं जिनके द्वारा आप पतले पैर को ठीक कर सकते हैं, पैर के सूखापन को या फिर जो पैर की मांसपेशियों को कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, पैर के नीचे एक लगाते हैं तौबल, जो कि मैं ऐसे करके रोल बना लिया हूँ और ऐसे करके ही कोई तौबल को लगाना और उसके बाद जो है एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं ऐसे रख लेता हूँ, जैसे कंफर्टेबल लगे ऐसे करके, ठीक है। और इसके बाद मैंने जो है यहाँ पर एक वेट कफ लिया है, वेट कफ देख सकते हैं। और इसकी जगह आप घरेलू तरीके से अगर करना चाहते हैं, आपके पास ये नहीं है तो भी काम चलेगा। बस आपके लिए एक पानी की बोतल ले लेनी है और बाकी रुपट्टे पट्टे से इसमें यहाँ पर पैर में बांध लेनी है। अब देखिए मैं किस टाइप से इसको बांध रहा हूँ। ऐसे ही आप पानी की बोतल एक किलो वजन की, आधी किलो वजन की, जितनी आपकी कैपेसिटी है उस हिसाब से रख सकते हैं। उसके बाद इसको यहाँ पर बांध लेना है। वैसे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है और बोतल भी अच्छी लगेगी, ऐसा नहीं है घरेलू तरीके से करेंगे। दूसरा मेरे घुटने पे देखिए मैं हाथ को रख रहा हूँ यहाँ, यहाँ पर ऐसे करके। और स्टार्टिंग में आप पहले यही एक्सरसाइज करेंगे जो है पैर को स्ट्रेंथ करने वाली, ठीक है। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। ऐसे ऊपर को हल्के हल्के लाएंगे, थोड़ा सा पंजे को ऐसे करेंगे, देखिए पंजे को, और यहाँ पर रोकेंगे थोड़ी सी देर, पाँच से दस सेकंड तक होल्ड करेंगे और उसके बाद इसको नीचे ले आएंगे।
ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करके नहीं दिखाऊंगा, बस आपको डमी के तौर पे समझा दूंगा कितने सेट करने हैं, कैसे करने हैं। जब आप स्टार्टिंग करते हो तो यहाँ पर दो से तीन सेट आपको करने ही करने हैं ऐसे, ठीक है। और एक सेट के रेपिटेशन जो है दस रहेंगे और तीन आप सेट लगाएंगे तो आपके तीन सेट में जो है आपके तीस हो जाएंगे, ठीक है। तो आप तीन सेट स्टार्ट करना और तीन सेट के बाद हल्के हल्के इसको बढ़ाते रहना। अब ऐसे करके सेट का मतलब मैं बोल रहा हूँ उसमें दस रिपीटेशन होंगे, यानी दस बार पैर ऊपर जाना चाहिए और दस बार नीचे आना चाहिए, ठीक है। तो आपका एक साइड माना जाएगा। मान लीजिए, देखो मैं शुरू से समझाता हूँ इस साइड के लिए। एक बार पैर को ऊपर लेके गए, पंजों को थोड़ा अंदर की ओर खींचा, यहाँ पर थोड़ा सा दबाव दिया घुटने पे और यहाँ पर पाँच सेकंड होल्ड किए दिमाग में। ऐसे अंदाज से भी कर लेते हैं, ज़रूर नहीं पाँच किए दस भी चलेगा। एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब पैर को नीचे छोड़ दिया, ये एक काउंट हो गया। ऐसे हम दस काउंट करते हैं, जल्दी जल्दी मैं दिखा देता हूँ। दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये है दसवां, ठीक है। तो इतनी जल्दी जल्दी मत करना, ऐसे मैंने करके दिखाया, बस मैंने वीडियो में आपको समझाया है। यहाँ पर आपको फाइव सेकंड होल्ड करना है और पैर को हल्का सा अंदर की ओर खींचना है, स्ट्रेच होगी आपकी काफ मसल्स, तो हल्का सी जो इसमें स्ट्रेचिंग भी आएगी, घुटने के पीछे भी आएगी, और फिर आपको पैर को नीचे कर देना है। ये मेरा एक साइड हो गया, ऐसे ही आपको तीन साइड कर लेने हैं। अब चलेंगे हम तीसरी वो दूसरी एक्सरसाइज की ओर, जो कि कुछ दिनों के बाद भी करनी है आपको, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगी जब आपकी जो है मसल्स वीक हो गई हों और घुटना आपका बैंड हो चुका हो। उसके बाद आप वो वाली एक्सरसाइज स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं, इसको मैं खोल लेता हूं सबसे पहले, उसके बाद जो है उस एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। देखिए फ्रेंड्स, अफेक्टेड पैर मेरा यही है, मतलब मेरा राइट पैर है, इसकी मेरी मांसपेशियां बहुत कमज़ोर हो गई थी। और हाँ, जैसे मैं बता रहा हूँ, अगर ऐसे आप करते हो तो हंड्रेड परसेंट कहता हूँ आपकी रिकवरी आएगी और पैर की आपकी मांसपेशियाँ कमज़ोर हैं वो बहुत ठीक होंगी, अपने शेप में आएंगी। बस आपको एक करने का तरीका आप देख लीजिए, बस इसी तरीके से आपको प्रतिदिन एक्सरसाइज करनी है। वो एक्सरसाइज मैंने आपको बता दी थी, अब आपको ये वाली एक्सरसाइज करनी है। इधर देखिए, मेरे चेहरे की तरफ भी आप गौर कीजिए, हाथों को कुछ इस साइड कर सकते हैं ऐसे करके, और इस साइड के अलावा अब आपको नीचे बैठना है हल्के से, स्पाइन बिल्कुल सीधी रहे और हमको केवल घुटने मोड़ना है इतने। देखिए मेरी कमर कितनी मुड़ी हुई है, घुटने देखिए कितने मुड़े हुए हैं और सामने मैं देख रहा हूँ। तो ये सब इतना ही होना चाहिए, फिर इसके बाद हम सीधे हो जाते हैं।
जब आपका घुटना बैंड हो गया हो तब आपको ये एक्सरसाइज करनी है और इस एक्सरसाइज में भी सेम प्रोसेस वही रहेगा जैसे हमने उस वाली एक्सरसाइज में पाँच से दस सेकंड होल्ड किया था, इसमें भी हम पाँच से दस सेकंड होल्ड करेंगे और हम रिपीटेशन इसके जो है दो सेट लगाएंगे स्टार्टिंग में, ठीक है। दो सेट बोले तो दस दस के हमको बीस बार हमको कर लेने हैं। तो देखिए पहले मैं रिपीट करता हूँ, यहाँ पर हम गए, इतना घुटना मोड़ा, फिर हमने यहाँ पर होल्ड किए फाइव सेकेंड, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब हम यहाँ से हल्के हल्के उठते हैं, ठीक है। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर आप इसकी जगह किसी चेयर को भी पकड़ सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये एक्सरसाइज करने में दिक्कत हो रही है घुटना मोड़ने में और आपकी ये सारी मांसपेशियां और ये है ना बहुत स्ट्रेंथ हो जाएंगी, पैर वास्तव में आपका मजबूत हो जाएगा। बस आपको सिंपल तरीके से करने के लिए परफॉर्म स्टार्टिंग में आप इस तरीके से कर सकते हैं। अगर आप उसको नहीं कर पा रहे हैं तो, अगर आपकी कैपेसिटी है तो उस लेवल पे जा सकते हैं, अन्यथा मैं आपसे यही कहूँगा आप कुर्सी को पकड़िए और कुर्सी को पकड़ने के बाद इस तरह से आपको बैठना है। यहाँ पर आपको फाइव सेकेंड होल्ड करना है, फिर आपको उठ जाना है, फिर आपको बैठना है इस टाइप से और फिर आपको उठना है। दो, ऐसे ही मैं यहाँ पर टेन गिनता हूँ, मैं जल्दी जल्दी गिन लेता हूँ, यहाँ पर ज़्यादा देर होल्ड नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, इसलिए मैं आपको टेन काउंट्स करा देता हूँ। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, अब ये लास्ट बार है, इसमें देखो सेकंड में गिनता हूँ, एक दो तीन चार पाँच, फिर हम उठ गए। ये मेरा सेट एक हो गया। इसी हिसाब से दो सेट लगा लेने दस दस के, और आपका ये जब सेट फाइनल हो जाएगा तो इसके बाद जो है हम और भी एक्सरसाइज इसके अलावा करते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा हमारी जो एक एक्सरसाइज और रहेगी वो हमारी जो है वजन बांध के ही रहेगी पैर में। तो सिंपली यहाँ पर मैं बैठता हूँ और इसमें पहले मैं वजन बांध के दिखा देता हूँ आपको डमी के तौर पे। गर्मी काफ़ी लगती है फ्रेंड्स, जब वीडियो बनाओ पंखा भी बंद करना पड़ जाता है और एसी तो है नहीं क्लिनिक में, बाकी तो गर्मी के साथ साथ हमको जो है वीडियो बनानी पड़ती है। अगर आप भावनाओं को समझते होंगे मेरी तो लगता है वीडियो को लाइक भी करोगे और सब्सक्राइब भी कर दोगे चैनल को, ठीक है। तो अब हम जो है नेक्स्ट एक्सरसाइज की ओर चलते हैं, थर्ड एक्सरसाइज पे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो, पता नहीं कितने मिनट का हो गया होगा, इसलिए मैं थर्ड एक्सरसाइज को फटाफट दिखाता हूँ। इसमें हमने वेट का बांध लिया है वन के जी का पैर में, और इसके बाद हम इसको ये वाली एक्सरसाइज करते हैं।
Abduction, adduction, abduction, adduction, abduction, adduction. अब आप कह रहे होंगे मैं अबडक्शन एडक्शन क्या बोल रहा हूँ इसमें, तो ये अबडक्शन एडक्शन एक्चुअली मूवमेंट के नेम है एक्सरसाइज के। तो ये अबडक्शन कर सकते हो, यहाँ पर आपके जाके फाइव सेकंड होल्ड करना है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ ले आना। अब इसमें एक बात और ध्यान करना, जब आप ये एक्सरसाइज कर रहे हो जितना पैर आपका बाहर जा रहा हो इतना ही करना है। और दूसरी ये मिस्टेक मत करना, देखो मेरी कमर और मेरे को पूरे शरीर को देखो, मैं ऐसे नहीं घूमे कमर, इस टाइप से लोग कुछ करेंगे तो ये गलत पोस्चर माना जाएगा। ये ये एक्सरसाइज बहुत बेस्ट नहीं होगी क्योंकि ये स्पाइन के लिए भी दिक्कत करेगी। ये ये एक गलत एक्सरसाइज है, इस तरह से ना करें। अब इसका सही तरीका भी बता दे रहा हूँ। सीधे खड़े हो गए, जितना पैर हमारा गया इतना उठाया, फिर यहाँ पर लाके रख दिया। इसके बाद फिर पैर थोड़ा सा ऊपर गया और नीचे लाके रख दिया। तो इसके आप दो तीन, आप इसके तीन सेट कीजिए, काफ़ी इससे आराम मिलेगा। क्योंकि ये तीन सेट कर सकते हो, नहीं कर पाओ तो दो की कैपेसिटी ज़रूर रखना। हो सकता है थोड़ा मसल्स का पेन रहे आपको, लेकिन आपकी मसल्स पक्की गेन होंगी और आपकी मसल जो है फूलेंगी पैर की, जो सूखापन है आपका पैर का जो पतला हो गया है ना, उसमें जान पड़ जाएगी और देख लेना कैसे वो आपको अच्छा लगने लगेगा कुछ ही दिन के बाद में। अब यहाँ पर देखो, फिर से मैं यही करता हूँ। अब इसी पैर पे जो हम लोड लेके यहाँ पर दूसरे सही वाले पैर पे, मान लीजिए हमारा इसमें दिक्कत थी, ये पैर सूख गया था, इसमें कोई ऑपरेशन हुआ या फ्रैक्चर हुआ था। अब हम इस वाले पैर पे खड़े होंगे और इस वाले पैर की सहायता से ये वाला जो पैर है ना मेरा, थोड़ा सा मैं साइड से खड़ा होऊंगा समझाने को, इसकी सहायता से यानी कि पैर को ऐसे करके बेंड करेंगे, देखो घुटने को, और नीचे करेंगे। ये हुई चौथी एक्सरसाइज। इसको यहाँ पर फाइव सेकंड या टेन सेकंड तक हम होल्ड करेंगे, दिमाग में काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, फिर हम नीचे ले आएंगे, फिर हम ऐसे करेंगे। इसकी भी मिस्टेक मत करना, इसके हम जो है दो सेट कर लेंगे ऐसे दस दस करके, ठीक है, और फिर हम सीधा कर लेंगे। मुझे लगता है आप मेरी वीडियो को अच्छे से समझ पा रहे होंगे, क्योंकि आपने पिछले सारे वीडियो पे बहुत अच्छा प्यार दिया है। बहुत सारे लोगों की समस्या है ये, तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बनाऊंगा और आपको पूरी जानकारी दूंगा, इससे कि आपको इधर उधर मतलब ज़्यादा सोचना विचारना ना पड़े। कई बार आसपास में फिजियोथेरेपी सेंटर नहीं होते हैं तो लोग परेशान होते हैं कि हम क्या करें, तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है, वीडियो की हेल्प से आप लोग इतना कर सकते हो, ठीक है। ऐसे ऐसे आपको एक्सरसाइज करनी है। और इसमें ये वाली मिस्टेक मत करना, कुछ लोग ऐसे करके पैर मोड़ेंगे, देखिए शरीर से आगे पैर नहीं जाए ऐसे करके, देखो ऐसे करके, तो ये गलत एक्सरसाइज है। शरीर से मतलब हमारे, हम ये तो नॉर्मल हुई, शरीर पैर मेरा यहाँ पर, अब आप इसको ऐसे करके फिर मोड़ोगे तो ये गलत हो जाएगी। यानी कि पैर हमारा यहाँ पर मुड़ना चाहिए एक एक्सिस पे, घुटना ऐसे आगे जाके नहीं मुड़ना चाहिए, तो ये गलत एक्सरसाइज हो जाएगी। और लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है जो विलेज से या फिर बहुत ज़्यादा लोकल एरिया से बिलोंग करते हैं, और मेरा चैनल काफ़ी ज़्यादा उनकी हेल्प भी करता है। और आप, मुझे लगता है कि आप वीडियो जो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, आपसे केवल सब्सक्राइब की उम्मीद कर सकता हूँ। बाकी वीडियो बनाना मेरा फ़र्ज़ है, मैंने वीडियो बनाया आप लोगों के लिए और इसको करना भी आपका ही काम है। फॉलो करेंगे मेरी वीडियोस को तो आप तभी रिकवरी ला पाएंगे, केवल देख के एंजॉय करने से कुछ नहीं होगा। बस आप वीडियो की भावनाओं में खोकर एक्सरसाइज भी करेंगे तभी आपको कुछ होगा। ठीक है, अब इस तरह से आप एक्सरसाइज करेंगे तो मुझे लगता है कि आपकी सारी समस्या सॉल्व हो जाएगी। बस मेरे को पसीना ज़्यादा आ रहा है, पैर की तरफ देखिए, ये एक्सरसाइज को इसी तरह से करना है। और मैंने फिर से एक बार रिपीट कर दूंगा मैं आपके लिए, मैंने कौन-कौन सी एक्सरसाइज बताई है और कैसे कैसे बताई हैं, देख लीजिए। देखिए, एक तो मैंने ये वाली बताई थी कुर्सी वाली, मैं फिर से बता देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर फाइव सेकेंड होल्ड करने को बोला था, रिवर्स कर देता हूँ। और एक मैंने ये वाली बताई थी, इसके नीचे टॉवल लगा के, ठीक है, और यहाँ पर हाथ रख के ये फाइव सेकेंड होल्ड, फिर नीचे अप डाउन, ठीक है। स्टार्टिंग वाली यही थी। इसके बाद मैंने ये वाली बताई थी, कमर ऐसी ना हो, ऐसी ना हो, केवल ऐसे ऐसे होनी चाहिए, ऐसे, ठीक है। तीन और नंबर चौथी ये जो है ये वाली थी। ये चार एक्सरसाइज आपकी रिकवरी को बहुत हेल्प करेंगी। एक महीने के अंदर अंदर मैं कहता हूँ अगर इन एक्सरसाइज को कर लेते हो तो आपकी रिकवरी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, फाइनली वीडियो मेरा कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो को लाइक करने के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ, एंड स्क्रीन कार्ड की वीडियो देखना, प्लेलिस्ट पे देखना, हड्डी फ्रैक्चर से जुड़े कोई भी सवाल हो सब पे वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं, वो आपकी पूरी हेल्प करेंगे। मैं Nayan Singh physiotherapist मिलता हूँ किसी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, अपना रखिए ख्याल।